Okay, hey all right and welcome to all in today's discussion. Now देखिए, आज के इस डिस्कशन में जो van daroga का एग्ज़ाम होने वाला है उससे रिलेटेड हमने 1000 one liner की सीरीज बनाई है और one liner अंग्रेजी और हिंदी दोनों माध्यम में रहेंगे। ये पीडीएफ और वर्ड फाइल दोनों ही शेयर कर दिया हमने अपने प्राइवेट बैच में। One liner किस में, जो यूपी forester में, मध्य प्रदेश के van daroga exam में, उत्तराखंड वन दरोगा जो पिछली बार 2020 में जितने भी क्वेश्चन ऑनलाइन साइंस से रिलेटेड आए थे, UKSSSC और UKPSC से science category में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उनसे रिलेटेड one liner है। और ये ऐसे होते हैं कि फैक्चुअल आपको लर्न करना ही पड़ेगा, ठीक है, जितना भी फैक्चुअल है वो लर्न करना पड़ेगा। बाकी ये तीनों सब्जेक्ट से हैं, जैसे साइंस में zoology, botany, chemistry, physics, right, उन सबसे हैं। एक तरफ हिंदी होगा और दूसरी तरफ english में होगा, ठीक है। तो ये पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा। बाकी अभी हमारा ये Part 1 है वीडियो सीरीज, हालांकि ये पूरे 1000 का हमने पूरा batch पीडीएफ one liner share कर दिया। कहाँ शेयर किया है मैं आपको शो कर देता हूँ। नाउ एक एप्लीकेशन आपकी हर एग्ज़ाम में हेल्प करेगी, वो है telegram. telegram को डाउनलोड कर लीजिए अगर उत्तराखंड के कोई भी एग्ज़ाम प्रिपरेशन कर रहे हैं टिल अपर पीसीएस, आरओ एआरओ, तो UKPR publication आप टाइप करेंगे, UKPR publication, तो आपको ये चैनल मिल जाएगा, ठीक है। बाकी ग्रुप में ये बैच है प्राइवेट बैच Super 50 का, और ये पीडीएफ ऑलरेडी शेयर कर दी गई है। यहाँ जितने भी फैक्ट होते हैं यहाँ हम शेयर कर देते हैं। बाकी अगर आप चाहते हैं Super 50 का बैच ज्वाइन करना, ग्यारह जून 2023 तक आप ले सकते हैं इसे, जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता, ठीक है। कोर्स अवेल करना बहुत ज़्यादा सिंपल है। आपको दिए गए नंबर पर Google pay, phone pay करना है 499 रुपीज़। जो भी payment करेंगे उसकी screenshot सेम नंबर पर whatsapp करेंगे। आपको इस पीडीएफ के साथ साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी प्लस जो है 10,000 प्लस MCQ की Test Series मिलेगी, क्लास वाइज और chapterwise, राइट। जो payment करेंगे उसकी screenshot सेम नंबर पर whatsapp करनी है। हम उसके बाद आपका telegram जो नंबर है वो आपसे पूछेंगे और आपके telegram नंबर को ऐड कर लेंगे हमारे ग्रुप में, जहां पर सभी 11 जून तक जितने भी चीज़ें हम फ्रेम करेंगे प्लस प्रीवियस चीज़ें वो सब मिलते रहेंगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। One liner है, हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों में ही होगा। सबसे पहला one liner बहुत सिंपल है, इनमें से आँख का कौन सा हिस्सा डिटरमाइन करता है आँखों का कलर? किसी की आंखें भूरी, किसी की आंखें काली, किसी की आंखें नीली, तो ये डिसाइड करता है आइरिस। बहुत ज़्यादा फैक्चुअल क्वेश्चन है और बहुत बार ये पूछा गया है, तो आइरिस आप याद रखना है, हिंदी में इसे परितारिका कहते हैं। अगला है, अगला बहुत सिंपल है, what is the effect on atmospheric pressure due to increase in altitude, यानी कि जो वायुमंडलीय दाब होता है, हिंदी में जिसे कहते हैं, जैसे जैसे हम एल्टीट्यूड मतलब ऊपर हाइट में बढ़ते हैं, सी लेवल, समुद्री तट से जनरली जो सी लेवल होता है, समुद्र का जो सरफेस होता है उसके ऊपर बोलते हैं ना, माउंटेन का इतना हाइट है, इस पहाड़ की इतनी ऊंचाई है, तो वो समुद्र लेवल से मापी जाती है। तो ये बोलता है कि जैसे जैसे हम हाइट में जाते हैं, ऊंचाई में जाते हैं, तो क्या होता है। उत्तर है जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वो डिक्रीज हो जाता है, वायुमंडलीय दाब घटता है। इसका पीछे रीज़न क्या है आप सबको पता है। अ, जिस, अ, सरफेस लेवल में हम रहते हैं, जैसे सी लेवल से जितना भी सरफेस लेवल, उतना ज़्यादा हम रहने वाला, अ, जो डिस्कशन है उससे और ज़्यादा सरल भाषा में समझाता हूँ। सी लेवल के पास एयर के मॉलिक्यूल बहुत ज़्यादा होते हैं, पर जैसे जैसे, अ, हम जाते हैं हाइट में, जो वाटर, अ, के जो पार्ट, अ, मतलब एयर के जो पार्टिकल हैं, हवा के पार्टिकल कम होते रहते हैं, ठीक है, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। Now which control the amount of light entering the eye, आँख में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा को कौन नियंत्रित करता है। सिंपल सी बात है, पुपिल, जिसे हिंदी में पुतली भी कहते हैं, नेत्र का तारा भी कहते हैं। तो दो चीज़ें हैं, आँखों का रंग बताता है आइरिस, कितनी आँखों में लाइट जाएगी ये बताता है हमारा पुपिल। हमेशा याद रखना, फैक्चुअल आपको ऐसे होने चाहिए, रटे होने चाहिए। अगर आप 3000 4000 फैक्चुअल भी करके ले जा रहे हैं तो एक अच्छी बात है। अपने एक महीने में इतने फैक्चुअल करोगे तो सोचो, फैक्चुअल मेजोरिटी पोर्शन तो यही आएगा ना। पिछली बार भी ऑनलाइन जिनने दिया था, कुछ ही क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस आएंगे, जैसे 20 क्वेश्चन 25 क्वेश्चन, बट पूरे तो फैक्चुअल 40-45 तो फैक्चुअल ही होते हैं, ठीक है। one liner इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला प्रश्न क्या है, which device converts sound energy into electrical energy. इनमें से कौन सा यंत्र साउंड यानी कि ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है? इसका आंसर है माइक्रोफोन, जिसे माइक भी कहते हैं। इसका जो, अ, इन्वेंट किया था इसको एमिली बर्लाइनर ने किया था, ठीक है, बर्लिनियर। अब देखिए माइक्रोफोन क्या होता है, आप सबको पता है माइक्रोफोन। माइक्रोफोन मतलब जो मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मेरे फ़ोन में भी एक माइक लगा हुआ है। मेरे मुंह से साउंड एनर्जी निकली, मेरे मुंह से ध्वनि निकली, जो मैं बोल रहा हूँ वो ध्वनि है। अब जब ये ध्वनि आपको सुनाई देगी तो एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल के बेसिस पर सुनाई दे रही है। जब आप अपना स्पीकर ऑन कर रहे हो तब वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी निकल रही है। तो microphone is the best example, और, अ, जो कि साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके देता है। और सबसे बड़ी बात, अ, इसका आविष्कार किया है एमिली, अ, बर्लिनर ने, ठीक है। आप इसको मैं और हिंदी में अपने हिसाब से देख लो, Emily Berliner. Now move to the next question, which machine converts chemical energy into electric energy. अभी ध्वनि वाला किया था, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है? इलेक्ट्रिक सेल, विद्युत सेल। बहुत सिंपल है, इलेक्ट्रिकल सेल कैसे बनता है आप सबको पता है। एक बीकर लेंगे, उसमें सॉल्यूशन लेंगे, एक एनोड कैथोड बनाएंगे और जो यहाँ रिएक्शन होगी और ऊपर तार में करंट फ्लो होने लगेगा। तो विद्युत सेल इसका उत्तर है। Why does the chameleon change colour? गिरगिट रंग क्यों बदलता है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन। अब सिंपल उसके लिए है जिसने ये एक बार सुना है। अब जो हमेशा एनसीईआरटी की, हालांकि एनसीईआरटी के कुछ जो फैक्ट्स होते हैं बगल में, बुक के बगल में, वो आपको पता चल जाता है, ठीक है, उसको पता चल जाता है कि ऐसे ऐसे फैक्ट दिए होते हैं। तो बट ये फैक्ट अगर पूछे गए तो ये याद करना भी ज़रूरी है, ठीक है। नाउ देखिए, हम थे इस क्वेश्चन में कि गिरगिट रंग क्यों बदलते हैं। आंसर है change colour to tolerate heat, गर्मी सहन करने के लिए ये रंग बदलते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैसों के प्रसरण के तीन उदाहरण दें, यानी कि give three examples of diffusion of gases. Diffusion of gases का मतलब क्या होता है? डिफ्यूज़न का मतलब प्रसरण हिंदी में, एक गैस का मॉलिक्यूल दूसरे गैस से जो मिक्स हो जाता है उसे डिफ्यूज़न कहते हैं। तो आपको कैसे पता चलता है कि अलग-अलग गैसेस का डिफ्यूज़न हुआ है? सिंपल सी बात है, एक जगह से दूसरी जगह वो ट्रैवल कर रही हैं तो हमें पता चल जाएगा। तो खाने की सुगंध, कहीं पर भी मैगी बनी हो किचन में तो हमें पता चल जाएगा। अगरबत्ती की खुशबू, इत्र की महक, ये डिफ्यूज़न के बहुत अच्छे एग्जाम्पल हैं, उदाहरण हैं। विद्युत मोटर, टेलीफोन, टेलीग्राफ या विद्युत घंटी, ठीक है, जैसे इलेक्ट्रिक मोटर, टेलीफोन, टेलीग्राफ या इलेक्ट्रिक बेल, घर में जो बेल लगी रहती हैं, इनके पीछे इलेक्ट्रिक करंट का आ, जो है कौन सा किस प्रभाव पर कार्य करते हैं, ठीक है, विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करते हैं। तो सिंपल सी बात है, ये काम करते हैं मैग्नेटिक फील्ड के बेसिस पे। किसके? मैग्नेटिक फील्ड। कभी-कभी आपने देखा होगा जनरली जितने भी डिवाइसेस होते हैं जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है, कहीं ना कहीं उसके पैरेलल, अभी ये हमने वैसे पढ़ा रखा है एनसीईआरटी में, एक मैग्नेटिक फील्ड होना ज़रूरी है, बट फैक्चुअल के लिए ये याद रख लो। Why does a drop of oil spread on water?
तेल की बूंद पानी पर क्यों फैल जाती है? ठीक है, क्योंकि इसके पीछे है सरफेस टेंशन, हिंदी में कहेंगे जल का पृष्ठ तनाव अधिक होता है। ठीक है, पानी का जो सरफेस टेंशन है वो ज़्यादा है, इसलिए जो तेल की बूंद होती है पानी के ऊपर फैल जाती है। अब इसमें सरफेस टेंशन किसका ज़्यादा है? पानी का, ना कि तेल का। अगर तेल का होता तो तेल तो नीचे होता, पानी ऊपर आ जाता। ठीक है, जिसका जितना सरफेस टेंशन कम वो उतना ऊपर हो जाएगा। अगला है, द्रव की बूंद किस वजह से गोलाकार होती है? इसका भी सिंपल सा एग्जाम्पल है कि अगर पानी किसी भी टैप वाटर से नीचे गिरेगा तो उसकी बूंद गोल ही क्यों होती है? Due to surface tension. Surface tension की वजह से क्या होता है, वो मिनिमम से मिनिमम, सबसे कम से कम स्पेस ऑक्यूपाई करने का ट्राई करेगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु की शुद्धता यानी कि मेटल्स को कितना ज़्यादा प्योर है, निर्धारण किसकी सहायता से किया जाता है? ठीक है, with the help of which the purity of metal is determined. ठीक है, और ये सबसे बड़ी बात है, इट इज़ आर्किमिडीज प्रिंसिपल। ठीक है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल क्या कहता है? धातु की शुद्धता बता देता है, आर्किमिडीज का सिद्धांत, आर्किमिडीज प्रिंसिपल। आर्किमिडीज ने एक और प्रिंसिपल दिया है रिलेटेड टू बोट। ठीक है, नाउ एक और चीज़ आपको याद रखनी है, जनरली गोल्ड की प्योरिटी भी इस प्रिंसिपल से तय की जाती है, principle of Archimedes, right. Now अगला प्रश्न है, जो न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन होती है, तो जो भी परमाणु विखंडन प्रतिक्रिया है, फिजन टूटना, ठीक है, टूटना है, एक एटम दो से ज़्यादा एटम में टूट जाते हैं, तो इसके पीछे कारण क्या होता है? जैसे आप सबको पता है न्यूक्लियर पावर प्लांट, जैसे कुंदाकुलम में है तमिलनाडु में पावर प्लांट होते हैं, तो उसमें न्यूक्लियर एनर्जी का यूज़ होता है, किसको बनाने में? इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने में, विद्युत बनाने में। ठीक है, नेक्स्ट है, why does water boil at lower temperature on mountains? पहाड़ों पर जल कम तापमान पर क्यों उबलता है? ठीक है, इसके पीछे का आंसर है the air pressure is less on the mountain, पहाड़ों पर वायुदाब कम होता है। ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है कि एयर प्रेशर कम होने से क्या होगा, उसका जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो भी कम हो जाएगा, इससे जल्दी उबल जाता है। अब एक देखो, आ, एक वो भी बता देता हूँ कि सी लेवल पे मॉलिक्यूल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, ऊपर कम होते हैं, ये भी चीज़ आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, तो इसके पीछे का रीज़न यही है कि पहाड़ों पर एयर प्रेशर कम होता है। ये रट लो अगर समझ में, मैंने वैसे समझा दिया है, एनसीईआरटी में भी इसको एक्सप्लेन किया है, नहीं आ रहा तो एट द एंड एक ही तो मार्क्स चाहिए होगा, ठीक है, उसको रट लो। तो एयर प्रेशर कम होता है इसलिए माउंटेन्स में टेम्परेचर कम हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है fuse wire is a thin wire made of alloy. Fuse का तार, कभी कभी क्या होता है घर में बिजली ज़्यादा होती है तो सब लोग कहते हैं कि फ्यूज़ वायर डलवा लेना, क्योंकि अचानक से करंट बहुत ज़्यादा होगा तो शॉर्ट सर्किट का खतरा है। तो जो वो फ्यूज़ है ना, फ्यूज़ किससे बना रहता है? तो फ्यूज़ होता है टिन और लेड से बना रहता है। फ्यूज़ जो वायर होती है किससे बनी रहती है? टिन और लेड से बनी रहती है, कि अचानक से ही हाई मेल्टिंग पॉइंट हो जाए तो ये टूट जाए। ओके, टिन और lead makes a fuse wire. Now why does clouds float in the atmosphere? बादल वायुमंडल पे ही क्यों तैरते हैं? देखो सिंपल क्वेश्चन बट फैक्चुअल तो आपको पता ही होना चाहिए कि ये चीज़ें क्या हैं, कैसे याद करनी है। तो वायुमंडल में बादल आपको देखने को मिलते होंगे कि अरे यार बादल तैर रहे हैं। इसके पीछे की ये आंसर ये होती है कि बादल की डेंसिटी ज़रा कम होती है। अब जिसकी जो डेंसिटी कम होती है तो सिंपल सी बात है वो और सरफेस से ऊपर उठ के मतलब मूव करेगा। जैसे आप सबको पता है जो गर्म हवा होती है एज़ कम्पेयर्ड टू जो कोल्ड एयर है उसके कंपैरिजन में वो ऊपर और मूवमेंट करती है। तो वैसे ही आपका कम डेंसिटी के वजह से बादल भी तैरते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट one liner है, what are the only two tissues which do not receive oxygen from the blood? ठीक है, मात्र दो ऊतक कौन से हैं जो खून से ऑक्सीजन प्राप्त नहीं करते हैं? आप सबको पता है जो ऑक्सीजन होता है ब्लड में मिल के सभी अंगों को, सभी अंगों को ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है। बट दो चीज़ें हैं, एक है हमारा nail and second one is cornea, ठीक है। तो दो चीज़ें, नाखून और कॉर्निया, दो ऐसे टिश्यूज़ हैं जहाँ पर आपकी ब्लड से ऑक्सीजन सप्लाई नहीं होती है, राइट।
अब एक ख़ास बात क्या है, सबको नाखून के बारे में पता तो होगा, बट कॉर्निया, कॉर्निया तो आप सबको पता है, आँख, जब किसी की आँख आप देखते हैं जो ट्रांसपेरेंट है, जो आगे की लेयर होती है ना, वो कॉर्निया होती है, ठीक है। तो उसको भी ज़रूरत नहीं होती है, या जो ब्लड होता है हमारा वो ऑक्सीजन प्रोवाइड नहीं करवाता है, ठीक है, उस तक। Now move to the next part. मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? इसको स्टेप्स बोलते हैं, स्टेप्स बोलते हैं। और इसकी लंबाई बहुत छोटी होती है, तीन एम एम गुणा दो दशमलव पाँच एम एम, इतनी छोटी होती है। और ये कान की हड्डी होती है। दरअसल कान की हड्डी टोटल तीन होती हैं वैसे, अगर पूरी तरह बोन्स की बात करूं, malleus, stapes and incus. Stapes सबसे छोटी होती है मानव शरीर में, ये कान में होती है। और मैं सबसे बड़ी हड्डी के बारे में बात करूं ह्यूमन की, तो दैट इज़ फीमर. आपने सुना होगा, जो जांघ की होती है हड्डी, हमारी थाई बोन होती है, वो सबसे बड़ी होती है। सबसे छोटी मैंने बता दी स्टेप्स, एंड देन फीमर और थाई बोन सबसे बड़ी होती है। रेफ्रिजरेटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? द्रव के वाष्पन सिद्धांत पर। बहुत बड़ी बात है और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आ, बहुत अच्छा क्वेश्चन भी है कि जो रेफ्रिजरेटर है किस प्रिंसिपल पर काम करता है। On the theory of evaporation of liquid. जो तरल होता है वो गैस में कैसे कन्वर्ट होता है उसके थ्योरी पर। बहुत बार आप लोगों ने सुना होगा कि रेफ्रिजरेटर से कौन सी गैस निकलती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। बट इवापोरेशन के बेसिस पे रेफ्रिजरेटर काम करता है। बहुत बार क्या होता है, बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें आपको नहीं पता होती हैं, तो ये फैक्चुअल के बेसिस पे ही पता चल पाती हैं। नेक्स्ट देखो, आप सबको पता है पेंडुलम। पेंडुलम क्या होता है? पेंडुलम होता है, हिंदी में इसे लोलक कहते हैं। लोलक की काल विधि किस पर निर्भर करता है? सिंपल सी बात है, जो लोलक कितना टाइम बताएगा कि इतना टाइम हो गया या इतना गुजर गया, लोलक पेंडुलम से इधर फिर इधर जाता है ना, तो उसकी लेंथ है, लंबाई के हिसाब से टाइम पीरियड पता चलता है। आप सबको एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है, एक टर्म होता है सेकंड पेंडुलम, उसका टाइम पीरियड होता है दो सेकंड। हालांकि ये मैंने वन लाइनर कवर भी किया होगा इससे आगे वाले पीडीएफ फाइल में, आप उसको देख सकते हैं।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, on what principle does the washing machine work. Washing machine किस प्रिंसिपल पर काम करती है? जिसे अपकेंद्रण कहते हैं, जिसे सेंट्रीफ्यूगेशन कहते हैं। सेंट्रीफ्यूगेशन आप सबको पता है, सेंट्रीफ्यूगेशन, सेंट्रीफ्यूगेशन का मतलब क्या होता है? मिक्स होना होता है जनरली, जैसे उथल पुथल होती है ना जैसे वॉशिंग मशीन के अंदर, तो वॉशिंग मशीन भी उसी प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग काम करते हैं। आप जैसे कपड़े डालते हैं कैसे होता है, ठीक है, एक होता है सेंट्रीपिटल, एक होता है सेंट्रीफ्यूगेशन, बाहर को और एक जगह अंदर को फोर्स लगता है। जैसे कोई गोल वस्तु है अंदर को फोर्स लगा रही है, एक बाहर को फोर्स लगेगा, तो वैसे ही प्रिंसिपल वॉशिंग मशीन का बेस्ड रहता है सेंट्रीफ्यूगेशन, जिसे अपकेंद्रण कहते हैं, ठीक है। Now move to the next one liner, which disease is caused by deficiency of vitamin B one. Vitamin B one की कमी से कौन सी बीमारी होती है? बहुत सिंपल सा प्रश्न था, बेरी बेरी, राइट। और ये पूरी पीडीएफ में एक हज़ार से ज़्यादा है और ये सिर्फ Part 1 है। आपको देखो, मैं last day strategy I think कल या परसों में ये वीडियो आ, निकाल दूंगा, कमेंट बॉक्स में बताना आपको वो जो आ, है वो कैसी लगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है स्ट्रेटजी कि किस तरह से करनी है, ठीक है, बाद में बताएंगे। आ, पहले हम डिस्कस कर लेते हैं one liner. The heating element of electric press nichrome is kept between, ठीक है, विद्युत प्रेस जिसमें से आयरनिंग कहते हैं कि तापन तंतु निक्रोम को किसके बीच रखा जाता है? दैट इज अभ्रक, मिक्का। और अभ्रक में इसका ये कंपाउंड होता है और जनरली एल्युमिनियम का कंपाउंड है और इसमें निक्रोम को इनके बीच में रखा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, सबसे पहले प्रकाश की गति को किसने मापा था? दैट इज रोमर। बहुत अच्छा प्रश्न है और ये ऐसे भी प्रश्न हैं जो अदर देन लूसेंट भी हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। स्पीड ऑफ लाइट रोमर, ठीक है, रोमर जो है वो मेज़र कर देता है, ठीक है। सबसे पहले किसने मेज़र करी? रोमर ने। नाउ साइकिल चलाने वाला मोड़ लेते समय क्यों झुकता है? सिंपल सी बात है, एक साइकिलिस्ट अगर मोड़ ले रहा है, टर्न ले रहा है, तो उसमें उसको भी झुकना पड़ता है। इसके पीछे का है it leans so that centre of gravity remains inside the base to avoid falling, ठीक है। जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है, गुरुत्व केंद्र होता है, उसका आधार सेम ही रहे। अगर सेम नहीं रहेगा तो सिंपल सी बात है उसको झुकना पड़ेगा ना। सेंटर ऑफ ग्रेविटी बेस में लाने के लिए उसको झुकना पड़ेगा, इसलिए वो झुकता है सेंटर ऑफ ग्रेविटी को सेम लाने के लिए, राइट, ताकि गिरे ना। नेक्स्ट है हाउ मैनी आइसोटोप्स, ठीक है, how many isotopes of hydrogen are there. Isotopes क्या होते हैं? <clears throat> एक ऐसे एटम कहूँगा मैं, आ, या जनरली एलिमेंट कह देता हूँ, जिनका एटॉमिक नंबर सेम रहता है बट मास नंबर अलग हो जाता है, मास नंबर अलग होता है, उसे हम कहते हैं आइसोटोप्स। हाइड्रोजन के कितने आइसोटोप हैं फिर? उत्तर है तीन, जिसमें प्रोटियम होता है वन एच वन वाला, ड्यूट्रियम है वन एच टू वाला, वन एच थ्री वाला ट्रिटियम होता है। ठीक है, तो ये हमारे हो गए english और hindi में। आगे हम करते हैं फिर से कंटिन्यू, राइट।
ओके, अगला जो टॉपिक है वो डिस्कस कर लेते हैं, नाभिकीय रिएक्टर यानी कि न्यूक्लियर रिएक्टर जिसे बोलते हैं। देखिए न्यूक्लियर रिएक्टर में जब भी कोई रिएक्शन होती है, चेन रिएक्शन, मतलब एक बार वो एक्टिवेट हो जाता है न्यूक्लियर रिएक्टर, तो वो रिएक्शन ऐसी होती है चेन रिएक्शन, मतलब लगातार ही वो चलती रहेगी। तो न्यूक्लियर रिएक्टर से तो अब हमें बिजली बनानी है, हमें कोई बम हम नहीं फोड़ना, जैसे हिरोशिमा नागासाकी में जो फोड़ा गया था यूएसए के द्वारा, उनमें चेन रिएक्शन हुई थी, मतलब एक बार वो एक्सप्लोड हो जाए तो लगातार वो चेन रिएक्शन बनती रहती है, वो एलिमेंट फूटते रहेगा। बट हमें बनानी है न्यूक्लियर रिएक्टर का हेल्प अच्छी जगह में, तो न्यू न्यूक्लियर रिएक्टर का जो यूज़ है वो अच्छी जगह में कैसे होगा? बिजली बनाने में। बट हमने कहा कि न्यूक्लियर रिएक्टर से तो बम भी बनते हैं, तो ऐसी क्या चीज़ डाली जाए जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी बने और वो रिएक्शन कंट्रोल करे, ठीक है, जो अभिक्रिया है वो उसका कंट्रोल करे वो, तो वो है कैडमियम रॉड। क्या होता है? Cadmium rod. कैडमियम रॉड क्या करती है, उस न्यूक्लियर रिएक्शन जो होती है उसको स्लो कर देती है, राइट। चलिए अगला प्रश्न है, कुछ जीवाणु जनित रोग के नाम बताइए, यानी कि ऐसे रोग जो बैक्टीरिया के थ्रू होते हैं। अब रोग हमें बैक्टीरिया से भी होते हैं, वायरस से भी होते हैं, तो आप हमेशा याद रखना बैक्टीरिया से होने वाले रोग टीबी जिसे ट्यूबरक्लोसिस, प्लेग, प्लेग फैला था एक बार बहुत सारे पहले, आपने हिस्ट्री की बुक्स में पढ़ा होगा, यूरोपियन कंट्रीज़ में चूहों से।
Diphtheria, leprosy, tetanus, pneumonia, cholera. तो जब भी हमें ऐसी बीमारी होंगी, टीबी हो गया, प्लेग हो गया, डिप्टो डिप्थेरिया हो गया, लेप्रोसी, लेप्रोसी कुष्ठ रोग जिसे कहते हैं, कोढ़, कुष्ठ रोग, टिटनस, निमोनिया, हैजा, ये सब बैक्टीरिया के उससे होते हैं। ये चीज़ आपको याद रखनी है, right. Now move to the next point. Plaster of Paris का सूत्र बताएं। प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या होगा? What is the formula of plaster of Paris? Calcium sulphate dot half H two O, calcium sulphate dot half H two O, इसे कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट भी कहा जाता है, राइट। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस सिंपल हो गया, calcium sulphate hydrate. Now move to the cement. मुख्यतः यौगिक का मिश्रण होता है। सीमेंट किस किस से बने रहता है? जो घरों को बनाने में सीमेंट लगाए रहते हैं वो किस से बना रहता है? दो चीज़ें हैं, कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट से, ठीक है। नाउ तो ये पता चल गया सीमेंट किससे बना रहता है, कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट से। बहुत सिंपल सा प्रश्न होता है, जब भी वन लाइनर आप लोग करते हैं तो ये, ये 360 डिग्री कवर करता है, पूरा 360 डिग्री कवर करता है। Now move to the next, graphite का दूसरा नाम क्या है? What is the other name of graphite? It is black lead and plugo या पल्बगो, काला सीसा। ग्रेफाइट को क्या कहते हैं? ग्रेफाइट जब आप देखेंगे तो पूरा चमकता हुआ काला, मतलब ब्लैक कलर का देखने को मिलेगा, काला सीसा। और इसको प्लबगो, ठीक है, प्लबगो ये नाम भी बोलते हैं ग्रेफाइट का नाम। और ग्रेफाइट जो होता है आपका बहुत सारे ल्यूब्रिकेंट्स में भी यूज़ होता है, राइट। और ग्रेफाइट से क्या, जैसे आप सबको पता है कि बहुत सारी केमिकल इंडस्ट्रीज़ में भी ग्रेफाइट का यूज़ होता है, ओके। नाउ क्लोरोफ्लोरोकार्बन किसका फुल फॉर्म है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन कहाँ से निकलती है? आप सबको पता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकलती है आपकी सी एफ सी। क्लोरोफ्लोरोकार्बन आपकी निकलती है किससे? रेफ्रिजरेटर से। और रेफ्रिजरेटर यानी कि जो फ्रिज होता है वो प्रिंसिपल इवापोरेशन, इवापोरेशन के प्रिंसिपल पे काम करता है। ये पहले भी प्रश्न आ चुका है, आपको van daroga के लिए हर प्रश्न के लिए तैयार रहना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट है, महानगरों में चलने वाले वाहनों में पेट्रोल तथा डीजल के स्थान पर कौन सा ईंधन का उपयोग किया जा रहा है? Which fuel is being used in the place of petrol and diesel vehicles running in metropolitan cities? अगर हम मेट्रोपॉलिटन सिटीज़, महानगर ऐसे होते हैं जिनकी संख्या दस लाख प्लस, बीस लाख प्लस, मतलब बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ होती हैं। हम उसमें नहीं जाएंगे एग्जैक्ट नंबर्स में, बट मैं ये कह दूंगा कि बहुत ज़्यादा जनसंख्या होती है, तो अगर हम डीजल और पेट्रोल का यूज़ करते हैं तो मे बी पॉल्यूशन हद से ज़्यादा हो सकता है, इसलिए वहाँ यूज़ करते हैं compressed natural gas. Compressed natural gas, methane इसका एक क्या होता है, कंपाउंड रहता है इस कंपाउंड नेचुरल गैस में एलिमेंट्स। प्राकृतिक रबर किसका बहुलक होता है? Natural rubber is a polymer of isoprene. बहुत बार ये प्रश्न पूछा गया है। जो रबर होता है वो पॉलीमर है आइसोप्रीन का, ठीक है, आइसोप्रीन का, राइट। बहुत सारे पॉलीमर मिलके एक कंपाउंड बनाएंगे, राइट। अपमार्जक, जिसे आप डिटर्जेंट भी कहते हैं, डैश डैश जल के साथ भी अच्छे परिणाम देता है। आप सबको पता है हार्ड वाटर क्या होता है। हार्ड वाटर में सॉल्ट्स होते हैं। अब जब भी कोई भी नॉर्मल कपड़ा आप धोएंगे हार्ड वाटर से, वो धुलेगा नहीं। बट फिर वैज्ञानिकों ने कहा कि यार साबुन से भी नहीं धुल रहा, तो हम क्या करते हैं, किसका आविष्कार करते हैं, डिटर्जेंट का। तो अगर आप हार्ड वाटर भी है आपके पास और आप डिटर्जेंट से कपड़े धोते हैं तो हमें रिजल्ट अच्छा ही मिलता है, ठीक है। देखिए ये एक अच्छा प्रश्न है और नॉन नॉर्मल भी है। आप सबको पता है पिछली बार जो van daroga का क्वेश्चन किस तरह से आया था कि आँख का वो कौन सा हिस्सा है, क्वेश्चन ये आया था। आँख का वो मतलब आ, पूरे ह्यूमन बॉडी की बात कर रहे थे। अगर हम सुई भी चुबाएंगे तो चुभेगा नहीं, आंसर आँख है। तो ऐसी चीज़ें आपको पता ही होनी चाहिए ना। अब आपको ये पता होना चाहिए कि मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं। बीस दांत ऐसे हैं मनुष्य के जीवन काल में, वैसे तो बत्तीस दांत होते हैं टोटल, पर उनमें से बीस दांत ऐसे हैं जो दो बार आते हैं। मतलब एक बार तो बचपना, जब बचपन आया वो दांत आए, वो दांत टूट गए, फिर दांत वो दोबारा आएंगे, ठीक है। तो ऐसे कितने दांत होते हैं? बीस दांत ऐसे होते हैं मनुष्य के जीवन में जो दो बार विकसित होते हैं, एक बार आए फिर टूट गए, फिर दूसरी बार आए। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपक्रह होता है? कहने का मतलब है हमारी पूरी बॉडी में सबसे ज़्यादा पाचन कहाँ पर होता है, सबसे पहले और सबसे ज़्यादा पाचन कहाँ पर होता है? ये होता है स्मॉल इंटेस्टाइन, जिसे छोटी आंत भी कहते हैं। और स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में ये बता दूं कि इसकी लेंथ बड़ी होती है, है ना। स्मॉल इंटेस्टाइन की लेंथ बड़ी होती है लार्ज इंटेस्टाइन से।
नेक्स्ट है who first studied the blood circulation system, that is William Harvey. सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? That is William Harvey and he studied the blood circulation system. कहने का मतलब हमारे पूरे बॉडी में जो खून होता है कैसे सर्कुलेट कर रहा है, हर जगह पहुंच रहा है माइंड तक। और ब्लड की एक खास बात, जिस जिस जगह वो जाता है हमारे शरीर के हर हिस्से में ऑक्सीजन फैलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है whose job is to initiate the heart beat. दिल की धड़कन को प्रारंभ करना का कार्य क्या है, किसका कार्य है? That is pacemaker. Pacemaker क्या करता है? दिल की धड़कन को इनिशिएट करता है। Which is the metal found in the blood. ये सबसे बड़ी बात है कि खून में कौन सा धातु है, खून में कौन सा धातु है, अंग्रेजी में इसे मेटल कहते हैं, दैट इज आयरन। लोहा पाया जाता है एफ ई, जिसका सिंबल है एफ ई, ठीक है। और मैं कहूँगा इसको 1.5x की स्पीड में सुनना, जल्दी हो जाएगा। Where does the process of digestion begins in human. मुख में पाचन क्रिया कहाँ प्रारंभ होती है? फेस से ही होती है यार, ठीक है। फेस से जाएगा ओसोफेगस, फूड पाइप, फिर सीधे पेट में, छोटी आंत में। अब सबसे बड़ी बात, सोते समय रक्तदाब घटता है या बढ़ता है? जो ब्लड प्रेशर है सोने समय वो घटेगा या बढ़ेगा? Does the blood pressure decrease और इंक्रीज वाइल स्लीपिंग? आंसर है घटता है। देखो होता क्या है, ब्लड प्रेशर हमारा कब बढ़ता है? देखो ब्लड प्रेशर होता क्या है, सबसे पहले वेन्स और आर्टरीज, हमारी जो नसें हैं उनमें खून जाता है। सिंपल भाषा में समझा रहा हूँ, ठीक है, नहीं आया तो रट लेना, सिंपल भाषा में समझ लिया तो फिर बढ़िया ही है। अब खून सर्कुलेट हो रहा है इधर से उधर, अब वो जितना हमारी नसों में प्रेशर डाल रहा है वही ब्लड प्रेशर होता है। अब जब हम कोई फिजिकल एक्टिविटी कर लेते हैं, जब हमारा माइंड कहीं और ज़्यादा जाता है और इवन सोचने पर ज़्यादा जोर डालता है, बहुत बार होता है कि बहुत ज़्यादा बंदा ये सोच रहा है तो इसका भी ब्लड प्रेशर आया है। बट जब हम सोते हैं ना, तब ना ही कोई फिजिकल एक्टिविटी है, ना ही कोई आ, आपके माइंड में कुछ थॉट्स हैं। तो सिंपल सी बात है, सोते समय जो रक्त का दाब है वो घट जाता है। क्या हो जाता है? घट जाता है, कम हो जाता है। नेक्स्ट है what is the pH value of human blood. हमारे मानव शरीर का जो पीएच वैल्यू कितनी है, 7.4 हो जाती है। Where does the purification of blood takes place, that is kidney. हमारे रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? किडनी में होता है। और दूसरा है does the blood pressure of human decrease और इंक्रीज वाइल रनिंग? दौड़ लगाते समय मनुष्य का रक्तचाप घटता है या बढ़ता है? देखो अभी उल्टा क्वेश्चन आ गया था। सोते समय मनुष्य का ब्लड प्रेशर घटेगा, सोते समय मनुष्य का ब्लड प्रेशर घटेगा, बट दौड़ते समय मनुष्य का ब्लड प्रेशर हाई होगा, ठीक है। नेक्स्ट है which enzyme is found in saliva that is ptyalin. लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन कहते हैं उसे। Now move to the next point, it is about the bile gets accumulated. Bile कहाँ पर, अ, जो है वो होता है, एक्यूमुलेट होता है। Bile gets accumulated in the पित्ताशय, ठीक है। बाइल किस में होता है? बाइल डक्ट में होता है, बाइल डक्ट में होता है। अंग्रेजी में बाइल डक्ट कह देंगे, हिंदी में पित्ताशय। पित्ते जमा होते हैं पित्ताशय में, ठीक है। What is the life span of a human RBC? Red blood cells आप सबको पता है। रेड ब्लड सेल्स मनुष्य के लाल रक्त कोशिका में जीवन काल कितना होता है? 120 दिन का होता है। कितने दिन का होता है? 120 दिन का होता है, ठीक है। किन की भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्तदाब ब्लड प्रेशर कहते हैं? The pressure exerted by the blood, blood किस पे, अभी मैंने बोला ब्लड, ब्लड का सिचुएशन चल रहा था, ब्लड किस में प्रेशर डालता है तब इसे ब्लड प्रेशर कहते हैं। इसे धमनी कहते हैं, आर्टरी जिसे बोलते हैं, आर्टरीज, धमनी, धमनी, ठीक है। नेम सम जेनेटिक डिजीजेस, कुछ ऐसे रोग बताइए जो आनुवांशिक हो। आनुवांशिक का मतलब होता है एक जनरेशन से जब दूसरे जनरेशन तक, अ, जो बीमारी फैलती है, जो रोग चले जाता है, उस रोग को हम आनुवांशिक रोग कहते हैं। दैट इज हीमोफोलिया, ठीक है, हीमोफीलिया एंड कलर ब्लाइंडनेस आंसर है इसका। अगला प्रश्न है the process of purification of blood in the human body is called. मानव शरीर में अगर खून की शुद्धिकरण कर रहे हैं, बहुत बार होता ना कि यार किसी का पूरा ब्लड खराब रहता है तो उसको बार बार ब्लड चेंज कराने जाना होता है, तो उस प्रोसेस को कहते हैं डायलिसिस। डायलिसिस एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें ब्लड का प्यूरिफिकेशन होता है, ब्लड का प्यूरिफिकेशन होता है, ठीक है।
फिर है सीएफसी के साथ वर्तमान समय में कौन सी गैस का उपयोग की जा रही है? सीएफसी के साथ एचएफसी हाइड्रोक्लोरोफ्लोरो का भी यूज़ किया जाता है। ये बहुत अच्छा प्रश्न था। सीएफसी के साथ क्लोरोफ्लोरोकार्बन तो यूज़ ही हो रहा है, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन का भी यूज़ किया जा रहा है सीएफसी के साथ, ठीक है। तो आई थिंक ये पूरा एक हज़ार one liner का पूरा हमारे पास ये है और ऑलरेडी हमने ये शेयर भी कर दिया है। जब तक van daroga का एग्ज़ाम नहीं होगा ऐसे ही बहुत सारे हम one liner के फैक्ट जिससे आपका रिवीजन और ज़्यादा तेज़ हो, और इसका हम टारगेट रखते हैं कुछ पाँच दिन, पाँच दिन में आपका ये पूरा पीडीएफ हो जाना चाहिए जिन भी बच्चों को ये भेज दी गई है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। बाकी जो बच्चे लेना चाहते हैं van daroga का प्राइवेट batch 7505134891, देखिए बहुत सिंपल है, 7505134891, इस नंबर पर Google pay phone pay भी कर सकते हैं, 499 रुपीज़। उसके बाद ये वाली पीडीएफ तो नाउ आप इस पर कांटेक्ट कर सकते हैं, इसी पे आपको सभी अपडेट मिल जाएगा टिल 11th जून 2023। आज की इस वीडियो में इतना ही करेंगे। Thank you, have a nice day.